जय हिंदू राष्ट्र। आज प्रयास करता हूँ कि आपके सामने एक डॉक्यूमेंट्री, एक इतिहास को जीवित कर सकूँ, एक शक्ल बना सकूँ, एक पिक्चर आपको दिखा सकूँ। दो लोग सुबह सुबह उठते हैं ब्रह्म मुहूर्त में, व्यायाम करते हैं, दैनिक कसरत। उसके बाद स्नान करते हैं, जलपान करते हैं, गीता का पाठ करते हैं। इसमें दो ढाई तीन घंटे गुजारते हैं। पुलिस के कुछ लोग आ रहे हैं, एक दूसरे से कहता है कि पंडित कितनी सुंदर भोर है, सुबह कितनी सुंदर है। पुलिस वाले आते हैं तो दूसरे के कंधे पर धौल मार के कहते हैं कि पंडित उठो। ये वो दो लोग हैं जिन्हें गांधी का वध करने के आरोप में फांसी की सज़ा दी जानी है। उन्हें मालूम है कि आज फांसी है, मगर वो बिल्कुल दैनिक कर्म जो करते हैं, बिल्कुल तटस्थ, निष्प्रह, स्थित प्रज्ञ जैसे लोग, जिन्हें बिल्कुल अपने जीवन की चिंता नहीं। उनके पत्र हैं कई जो उन्होंने अपने भाई को लिखे, अपने पिता माता को लिखे और अन्य लोगों को लिखे। वो पढ़ने वाले पत्र हैं, बहुत सुंदर पत्र हैं। उनको न्याय ऋषि कहा जाता है। ऐसे ऋषि जिनका जन्म न्याय करने के लिए हुआ। और तुलना इनसे की जाए, भुट्टो पाकिस्तान का प्रधानमंत्री, मुकदमा चला, मुकदमे में इतना सा सहयोग नहीं किया, वो कोई बात नहीं कर सके। जबकि नथुराम जी ने तो तीन दिन में अपना वक्तव्य समाप्त किया। वक्तव्य भी सामान्य नहीं था। उनके जो जस्टिस थे, जिन्होंने बाद में किताबें भी लिखी, जस्टिस खोसला, उन्होंने कहा है कि मुझे लेश मात्र भी संदेह नहीं है कि सुनने वाले लोगों को, स्त्री पुरुष सब हैं, उनको यदि जूरी बना दिया जाए तो एक मत से लोग इन्हें बरी कर देंगे। स्त्रियाँ सिसकने लगती थीं, पुरुष खांसी के बहाने अपनी आँखें बचा के पहुँचते थे। उससे तुलना करें उस व्यक्ति की जिसके जो पाकिस्तान का प्रधानमंत्री रहा, जब उसको फांसी की सज़ा सुनाई दी गई तो उसके पैर लड़खड़ाने लगे, उसको दो पुलिस वालों ने सहारा दे के उठाकर वैन में बैठाया। जिस समय उसको फांसी देनी थी उसको निकाला तो वो लगभग अर्धमूर्छित स्थिति में था, उसे घसीट के उठाकर फांसी के फंदे तक ले जाना पड़ा। दूसरा उदाहरण सद्दाम हुसैन का। सद्दाम हुसैन ज़मीन के अंदर एक बंकर में छिपा हुआ था। वो व्यक्ति जो इतना आग्रही दुराग्रही था कि उसने प्रेसिडेंट हाउस के बाहर धरती पर टाइल से अमेरिका के प्रेसिडेंट का चित्र बनवाया और लोग उस पर चल कर जाते थे, थूक कर जाते थे। जो अपने आप को ऐसा तीसमार खां बताता था, उसको खींच कर निकालना पड़ा। फांसी के समय उसको जब ले जाया गया तो बुरी तरह से छटपटा रहा था। तीसरा नाम बगदादी का, आईसिस का लीडर। हजारों लोगों को कटवा कटवा के मरवाया, सरों में गोली मारी, निहत्थे लोगों को, सैनिकों को नहीं। सैनिकों के नाम के, के, के सामने तो चौड़ी हो जाती थी। निहत्थे कुर्द जिनके पास हथियार नहीं है, उनकी छोटी छोटी नौ नौ दस दस ग्यारह ग्यारह साल की बच्चियों को चेन में बांध के नीलाम कराया। वही पुराना काम जो बनु कुरैज़ा में किया सरकार ने, जिनकी सुन्नत है, जो जिन्होंने यहूदी किले तोड़े और उनकी औरतों को ग़ुलाम बनाया, सेक्स स्लेव्स बनाया, उन्हें बेचा, उस सब परंपराओं का पालन किया। मरते समय क्या स्थिति थी? कुत्तों से उसका पीछा किया जा रहा था। अमेरिकन फोर्स के जो डॉग्स हैं, डॉग स्क्वाड है, वो उसके पीछे भाग रहा था और उनसे बचकर भागते हुए कुत्ते की मौत मारा गया। ऐसा क्या था इन दो लोगों के जीवन में जिन्होंने पूरी तेजस्विता से मृत्यु का वर्ण किया? आज कुछ इस स्वर्णिम इतिहास के पृष्ठों को पलटता हूं। मैं उन लोगों से परिचित हूं जो इन परिवारों के निकट के हैं। इन परिवारों से भी मेरा परिचय है। मैं सौभाग्यशाली हूं कि मुझे नथुराम गोडसे पुरस्कार दिया गया है, पुणे बुलाया गया है। मुझे जब उन्होंने फ़ोन किया, सात्यकी ने, सात्यकी सावरकर, सावरकर जी के पोते ने, तो उन्होंने कहा कि मुझसे मेरे बड़े भाई बात करेंगे, अन्ना या दादा या ऐसा कुछ कहा। मैंने फ़ोन उठाया, मैं जानता ना तब सात्यकी को था ना दूसरे को जानता था, सिर्फ सोशल मीडिया का संपर्क था व्हाट्सएप के थ्रू। तो उन्होंने बताया मैं अजिंक्य गोडसे बोल रहा हूँ। मैंने कहिए, तो उन्होंने कहा कि हमने इस वर्ष के नाथुराम गोडसे पुरस्कार के लिए आपका चयन किया है, क्या आप आ सकेंगे? मैं बता नहीं सकता, मतलब रोमांच हो गया, मेरे भल-भल आंसू बहने लगे, गला रुंध गया। तो मैंने कहा आपके दर्शन करना, आप लोगों के मध्य में आना तो गंगा स्नान जैसा है, पवित्र काम है, तुरंत आऊँगा।
उन्होंने जो कुछ दिया उनमें से एक, ये मेरे जीवन की निधि है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये नथुराम गोडसे पुरस्कार ये मुझे मिला। मैं अपने आप को इन देवतुल्य ऋषि तुल्य लोगों को का आराधक मानता हूँ। ये प्रश्न कई बार लोगों के मन में उठता है कि नाना आप्टे, गोपाल गोडसे नथुराम गोडसे जी ने तो गोली चलाई, नाना आप्टे तो वहाँ मौजूद भी नहीं थे, उनको किस लिए फांसी दी गई? कुछ तथ्यों का ये कई क्रमों का प्रयास था। डिटर्म मतलब दृढ़ प्रतिज्ञ थे। ऐसा व्यक्ति जिसके कारण हिंदुओं पर संकट आए, लाखों हिंदू मारे गए, करोड़ों हिंदू विस्थापित हुए, हिंदुओं पर भयानक संकट आए, और इस व्यक्ति को दंडित करने का न्याय के पास कोई रास्ता नहीं है। तो ऐसे व्यक्ति को सहज रूप से कम से कम हम सामान्य मृत्यु नहीं मरने देंगे, जो होगा देखा जाएगा। कई क्रम थे। मदन लाल पावा, उन्होंने बम फेंकना था, बम फेंका, मगर वो जिस जगह से बम फेंकना था वहाँ से व्यवस्था ठीक नहीं थी, खिड़की ऊपर थी, कुछ दिक्कत हुई, वो नहीं हो पाया। सेकंड वेव जो थी, दूसरा क्रम, उसमें नथुराम गोडसे थे। गोपाल गोडसे जी का स्टेटमेंट है कि ट्रेन में जब नथुराम गोडसे ने ऊपर की बर्थ पर थे, ये लोग नीचे थे, नथुराम लेटे हुए थे, बात हो रही थी कौन क्या करेगा, तो अचानक वो ऊपर से कूदे, उन्होंने कहा मैं गांधी को वध करूंगा। गोपाल गोडसे कहते हैं कि मैंने गांधी को मरा हुआ देखा, मतलब इतने दृढ़ प्रतिज्ञ कि वो कह रहे हैं तो हो जाएगा, और अगर किसी कारण बचा तो तीसरी वेव ना नाना आप्टे की कि ये मारेंगे। ऐसा व्यक्ति जिसके कारण धर्म संकट में पड़ा, हिंदू संकट में पड़े, उसको सहज रूप से नहीं लेंगे, इसको स्वीकार नहीं करेंगे, इसका विरोध करेंगे। हमारा इनके बीच का एक आदमी जिसने इनके खिलाफ गवाही दी वो टूट गया था। मैं नाम लेना नहीं चाहूँगा, मगर जानकारी संकेत से बात कर रहा हूँ, मैं अपनी जीभ को गंदा नहीं करूँगा। जिस जो सरकारी गवाह बन गया। नाना आप्टे ने और पूज्य नाथुराम गोडसे जी ने प्रशासन से कहा, जेल प्रशासन से, कि हम उससे मिलना चाहते हैं। तो सूचना दी गई तो वो तो डर गया, मार देंगे, कुछ ना कुछ होगा। तो गोपाल गोडसे जी, क्षमा करेंगे, नाथूराम गोडसे जी और नाना आप्टे को मिलाने के लिए कि तुम जेल में मिलोगे, वो जेल के सलाखों के उस तरफ रहेगा, तुम इधर रहोगे, तुम्हारे हाथ पीछे बांध दिए जाएंगे। उन्होंने कहा ठीक है। दोनों लोग वहां पहुंचे। उस कक्ष में बीच में सलाखें, उधर वो है, इधर ये दोनों पूज्य पुरुष हैं। और उन्होंने कहा कि देखो, हमें फांसी होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है और हमें इसमें कोई समस्या नहीं है, हम तो इसी कार्य के लिए आए, सैनिक है तो होता ही है, सैनिक का कार्य है, धर्म के सैनिक हैं, करेंगे ये काम। हम अपना खून तुझे माफ करते हैं, मगर तात्या राव को बचा। तात्या राव यानी पूज्य सावरकर जी। जब उसके बयान का नंबर आया तो उसने यही किया कि ये कहा गया कि ये लोग सावरकर सदन गए, तुम लोग, सावरकर जी ने आदेश दिया था या आशीर्वाद दिया था इस कार्य के लिए। उसने कहा ये दोनों ऊपर गए थे, मैं तो नीचे रहा, मुझे नहीं पता। सावरकर जी की प्राण रक्षा हुई। कांग्रेस तुली हुई थी, नेहरू तुले हुए थे कि सावरकर जी को नेस्त नाबूद कर दिया जाए, हिंदू महासभा को मार दिया जाए। उनको बचाने का कार्य इन दोनों ने अपने सर, अपना खून माफ करके किया। अभी हम लोग जयपुर डायलॉग से लौट रहे थे तो मेरे साथ एक सज्जन थे जो इन परिवारों के, इन लोगों के निकट रहे हैं। मैंने उनसे पूछा कि सावरकर जी की ने इसमें आशीर्वाद दिया था, उनकी सहमति थी गांधीवाद में? उनका सहमति आदेश दिया था, जिसका गोपाल गोडसे जी तो मुस्कुरा के रह गए। और एक और इनमें साथियों में एक सज्जन थे, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा तुमको क्या लगता है तात्या राव के आदेश के बिना ये संभव था? तात्या राव को, सावरकर जी को इसका अंदाजा था इसका परिणाम क्या होगा। महाराष्ट्र में चितपावन ब्राह्मणों को बुरी तरह से कष्ट दिए गए, मारा गया, बाध्य किया गया कि तुम जो कपड़े पहने हो इसी में अपने परिवार सहित निकल जाओ, हमारा इलाका छोड़ दो, न घर से एक तिनका नहीं उठा सकते, ऐसे ही जाओ। बहुत सारे लोग मध्य प्रदेश में आ गए।
किस कारण से? कि उनके मन में बिल्कुल स्पष्ट था कि धर्मद्रोही को, राष्ट्रद्रोही को, उसको तो नहीं छोड़ेंगे। पेशवाओं का रक्त है उनकी धमनियों में। इस कार्य का जो इतना बड़ा पापी हो उसको दंडित तो करेंगे ही करेंगे। इसके लिए जो भी बलिदान देना पड़े देंगे। हिंदुओं में इसी तेजस्विता की, इसी मानसिकता की कमी है। हमारे साथ कुछ हो जाए चलता है यार, छोड़ो, जाने दो, नहीं कुछ जाने दो नहीं। राष्ट्र के, राष्ट्र पर संकट लाने वाला व्यक्ति इतनी छोटी सी बात भी करेगा तो उसको छोड़ेंगे नहीं, विरोध निश्चित रूप से करेंगे। यह आवश्यक कार्य है। मुझे याद पड़ता है जब मुझे वहां बुलाया गया पुणे में, तो मैंने अपनी स्वर्गीय पत्नी को बताया कि ऐसे ऐसे अभी फोन आया था, उसका भी गला रुंध गया, बोले मैं भी चलूंगी। तो मैंने कहा कि बहुत सामान्य लोग हैं, असहाय लोग हैं। उसका कारण था गोपाल गोडसे जी की पत्नी के तीन वीडियो यूट्यूब पर हैं, रिकॉर्डिंग है उनकी, उनसे उनका इंटरव्यू है। गोपाल गोडसे जी का घर बड़ा सामान्य सा घर, फ्लैट, जो पर्दा लटका हुआ है वो फटा गंदा, उनकी पत्नी जो एक काफ्तान जैसा पहने हैं, अस्त व्यस्त कपड़े दोनों के, निर्धन लोग हैं, कष्टपूर्ण जीवन जी रहे हैं, ऐसा मेरा मानस बना। तो मैंने उनसे कहा कि आपके खर्चों के लिए मैं उनसे नहीं कह सकता, मैं आपके स्तर के अनुकूल आपकी जीवन शैली जिस तरह की है कि ऐसी व्यवस्था करो, यहाँ ठहराओ, ही नहीं कर सकता। इसीलिए मैंने उनसे कहा अजिंक्य गोडसे से कि मैं आने जाने की अपना टिकट स्वयं लूँगा फ्लाइट का, रहने की व्यवस्था स्वयं करूँगा, आऊँगा अवश्य। तो उन्होंने कहा रहने की व्यवस्था हम करेंगे जैसा भी होगा। ठीक है। उस इंटरव्यू का एक छोटा सा प्रसंग मुझे ध्यान पड़ता है। उनकी पत्नी से, गोपाल गोडसे जी की पत्नी से पत्रकार ने पूछा कि आपको कब पता लग गया था कि ये होने वाला है, यानी गांधी का वध करेंगे, क्रम तय हो गया, ये चूकेगा ये मारेगा, ये चूकेगा ये मारेगा, इस व्यक्ति को धराधाम से स्वाभाविक मृत्यु से नहीं जाने देंगे, इसको दंडित करेंगे, न्याय करके रहेंगे हम, इसीलिए न्यायर्षि कहलाते हैं लोग। तो उन्होंने, उनकी पत्नी ने कहा कि दो महीना पहले, शायद दो महीना डेढ़ महीना पहले मुझे पता लग गया था। तो उन्होंने कहा कि आपको क्या, आपके मन में क्या विचार आया? एक सामान्य गृहस्थ हैं, वो महिला कहती है कि मेरे मन में आया कि एक सैनिक की पत्नी की तरह जीवन जीना पड़ेगा।
एक लंबे अरसे गोपाल गोडसे जी जेल में रहे। तो उन्होंने कहा, फिर पीछे परिवार में कौन कौन था? तो उन्होंने कहा, मेरी दो पुत्रियाँ थीं। तो मन में आया कि कम से कम दो पुत्रियाँ हैं, जीवन चलेगा, सहज रूप से रहेगा। पत्रकार को जाने क्या सूझा, उसने पूछा, उन पुत्रियों की आयु क्या थी? तो उन्होंने कहा, एक ढाई वर्ष की थी, एक छः महीने की थी। इन दो कन्याओं की माता कह रही है कि एक सैनिक का जीवन जीना पड़ेगा। वीर भोग्या वसुंधरा वसुंधरा वीर, वीरों के लिए बनी है, वो इसे भोगते हैं। ये जो वाक्य है, ऐसे ही तेजस्वी लोगों का है, उन्हीं लोगों के लिए बना है। खैर, मैं पुणे गया, फ़्लाइट से उतरा तो मुझे लेने के लिए कोई सज्जन आए, गाड़ी आई, मुझे ले गए, ऑफिस में ले गए अजिंक्य गोडसे जी के। मैंने वहाँ उस गीता का स्पर्श किया जो फांसी के समय पूज्य नाथुराम जी के हाथ में थी। उन वस्त्रों को छूने का पुण्य पाया जो गांधी वध के समय उन्होंने पहने थे, जो फांसी के समय उन्होंने पहने थे, उनकी अस्थियों को नमन करने का। मैं बता नहीं सकता जो मुझ पर गुजरी है उसमें, बिल्कुल भाव विह्वल। खैर, थोड़ी देर बैठने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि चलिए कहीं खाना खाते हैं। मैंने कहा घर पे खिलाइए, क्योंकि मानसिकता वो थी कि इनके इनके ऊपर बोझ क्यों पड़े, तो घर पे खिलाइए। बोले अच्छा चलते हैं। नीचे आए, नीचे मर्सिडीज खड़ी हुई थी। ड्राइवर ने दरवाज़ा खोला, मैं चौंका, ये पिछहत्तर अस्सी लाख की गाड़ी। तो मालूम पड़ा कि सैकड़ों करोड़ का व्यापार है। जिन लोगों को इतना कष्ट दिया गया, उनको वहाँ के समाज ने, वहाँ के लोगों ने इतना स्नेह, आदर, सत्कार, सहकार, व्यवस्था, बलिदानियों को, तेजस्वी लोगों को, वीर लोगों को अकेला नहीं छोड़ा समाज ने। और यही चूक भारत से हो रही है, राष्ट्र से हो रही है कि हम अपने योद्धाओं का ध्यान नहीं करते, अपने वीर लोगों का ध्यान नहीं करते, अपने तेजस्वी लोगों का ध्यान नहीं करते, बल्कि जो वीर लोग हैं उनसे विमुख हो जाते हैं। पिछला चुनाव ध्यान होगा भोपाल से, मैं इस घटना का कई बार जिक्र करता हूं। दिग्विजय सिंह वहां से चुनाव लड़ रहा था। एक ऐसा व्यक्ति जिस जो धर्म का हर प्रकार से विरोधी, व्यक्तिगत जीवन में परम धार्मिक होगा, दो घंटे पूजा करता होगा, ये सब करता होगा, मगर राष्ट्र के नाते वो हमारे पक्ष का व्यक्ति नहीं है। अब इसको भोपाल में ढेर करना है, सामान्य चुनाव नहीं था।
प्रज्ञा जी का चयन किया गया। वो जो मालेगांव बम कांड में जिनका नाम है, जिनको उसमें पकड़ के भयानक रूप से यातनाएँ दी गई, बहुत कष्ट दिए गए। हिली नहीं वो महिला, जरा सी भी उसने कहीं कोई कमजोरी पिचक के दब के मिली हो, ऐसा कहीं नहीं। सारे कष्ट झेले, लगातार झेले, पुलिस की सारी यातनाएँ झेली, मगर नहीं, उसको टिकट दिया गया। उन्होंने चुनाव प्रचार किया। पक्षाघात है, कमर से नीचे का हिस्सा उनका शरीर काम नहीं करता। चुनाव कैंपेन में ही किसी पत्रकार ने उनसे पूछा नथुराम जी के बारे में, पूज्य नाथुराम गोडसे जी के बारे में, पूज्य नाना आप्टे के बारे में, तो उन्होंने कहा वो महान राष्ट्रभक्त लोग हैं, राष्ट्र के सैनिक हैं। हंगामा मच गया सारी प्रेस में, हाय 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 हाय, बिल्कुल वो भप्पे कूटन जो होती नहीं, छाती कूटना शुरू कर दिया। तुरंत हमारे जो तेजस्वी, परम तेजस्वी राष्ट्रनायक कहे जाते हैं, जो छत्रपति शिवाजी के बाद दूसरा नए नेता कहा जाता है, उनकी गले गले आ गई। उन्होंने स्टेटमेंट दिया, ध्यान रहे, उन महिला ने किसी मंच से भाषण में नहीं कहा है, उनसे प्रश्न किया गया तो प्रति प्रश्न में उन्होंने उत्तर दिया। ये कहते हैं कि मैं उसको कभी हृदय से माफ नहीं करूंगा। अबे तुमसे माफी मांग रही है वो, हृदय से, हृदय से, हाथों से, कलेजे से, फेफड़े से, तिल्ली से, घुटनों से, किसी चीज से माफी मांगी जा रही है। क्योंकि जो इन लोगों को देशभक्त कह रहे हैं, राष्ट्र के सैनिक कह रहे हैं, वो इसके तथ्य जानते हैं और इस तथ्य को वो लोग भी जानते थे जिन्होंने इस कार्य को करने में, इन्हें दंडित करने में पूरा जोर लगाया, महासभा नष्ट करने में कार्य किया, यानी नेहरू। आप कल्पना कर सकते हैं गांधी का वध किन्होंने किया? पागल होंगे, विक्षिप्त होंगे, दुष्ट होंगे, डकैत होंगे, चोर होंगे, लुटेरे होंगे, बुरे होंगे, कुछ भी, निश्चित बात। मगर उन्होंने अपने बचाव में या अपने इस कृत्य के स्पष्टीकरण के लिए, सफाई के लिए कुछ भी कहा होगा। तीन दिन स्टेटमेंट दिए नाथुराम गोडसे जी ने, जिन बातों को सुन के महिलाएं पुरुष फपक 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 के रो रहे थे। आपको पढ़ना चाहिए गांधी वध क्यों, जब उस पर प्रतिबंध हटाए उस पुस्तक, उन बयानों पर पच्चीसों बड़े बड़े पब्लिशिंग हाउसेस ने इसको छापा है। सामान्य लोग नहीं, हिंद पॉकेट बुक जैसी पुरानी उसने भी छापा है। गोपाल गोडसे, नाथुराम गोडसे, ये सारे लोग वो तो बलिदान हो गए। आज उनकी पुण्यतिथि है, आज उनको फांसी हुई थी सुबह। गोपाल गोडसे ने गांधीवध और मैं लिखा है, तो वो कहते हैं कि जब, क्योंकि सरकार के पास बहुत व्यवस्थाएँ नहीं थी, सामान्य बसों से इन लोगों को ले जाया जाता था, अपने वेश के कारण पहचान आते थे कि उत्तर के नहीं है। पूछते थे लोग कौन है तो पता लगता था कि ये वो लोग हैं जिन्होंने गांधी का वध किया है। बस के लोग, कंडक्टर टिकट लेने से मना कर देते थे, रेस्टोरेंट वाले, होटल वाले मुफ्त में खाना खिलाते थे, तांगे वाले आपसे पैसे नहीं लेंगे कि आपने हमारे लिए अपना बलिदान दिया है। इस तेजस्वता से जिन्होंने कार्य किया, उनके सारे स्टेटमेंट्स 30 साल के लिए प्रतिबंधित कर दिए, स्टेट के क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट बना दिए, इनको नहीं छापा जा सकता। छपे, संघ के प्रकाशन उसको लगातार छापते थे, वो पत्रिकाएँ संघ कार्यालयों पर मिलती थी, मैंने वहीं पढ़ी है गांधीवध और गांधीवध क्यों। वो समय पूरा होने को आया तो फिर 30 साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया। जिन्होंने किया वो बुरे होंगे, हर प्रकार से खराब होंगे, मगर उनके पास अपनी बात कहने का, अपना स्पष्टीकरण देने का या अपनी बात पूरी रखने का अधिकार है कि नहीं? वो स्टेटमेंट्स पढ़ने वाले हैं। और जो उनके पत्र हैं, गोपाल गोडसे जी को जो उन्होंने पत्र लिखे हैं, अपने पिता को पत्र लिखे हैं, अपनी माँ को पत्र लिखे हैं, पिता मिलने आना चाहते थे, उन्होंने मना किया। और उसमें लिखा है कि मैं स्थित प्रज्ञ हूँ, गांधी के वध के बाद मुझे एक क्षण के लिए अपने शरीर का भान नहीं है। बिल्कुल स्पष्ट, एक सैनिक का कार्य है, शत्रु को दंडित करेगा, शत्रु को मारेगा, वो कार्य उन्होंने किया। और इस कार्य को करने के बाद हँसते हँसते उठो पंडित, सुबह सोकर उठ रहे हैं तो एक्सरसाइज कर रहे हैं, मालूम है कि दो घंटे तीन घंटे बाद फांसी चढ़ना है, एक्सरसाइज पूरी की, स्नान किया, नाश्ता किया, ध्यान की जो प्रक्रिया थी, पूजा की प्रक्रिया थी, वो पूरी की। वातावरण के बारे में बात कर रहे हैं कि धूप कितनी अच्छी है। और उसके बाद सैनिकों के साथ मुस्कुराते हुए हाथ में गीता लेकर अपना बलिदान दिया। कोई व्यक्तिगत शत्रुता नहीं थी। गांधी ने पैसे नहीं मारे थे, गांधी ने उनके परिवार की किसी स्त्री के साथ ब्रह्मचर्य के प्रयोग नहीं किए थे, गांधी ने उनकी जमीन नहीं दबाई थी, गांधी ने उनका अपमान नहीं किया था। कोई कारण नहीं था, कोई व्यक्तिगत काम नहीं था, केवल धर्म, केवल राष्ट्र।
राष्ट्र के लिए बलिदान होने वालों की अगर श्रृंखला बनाई जाए, एक सूची बनाई जाए, तो मेरे ही नहीं बहुत सारे लोग ये कहेंगे उसकी सूची में पहले नंबर पर छत्रपति शिवाजी से ऊपर, राणा प्रताप से ऊपर, बापा रावल से ऊपर, फलाने से ऊपर, सबसे ऊपर रखे वाले जाने वाले ये दो नाम हैं। उसका कारण है छत्रपति शिवाजी जीतेंगे हारेंगे, मगर उसके बाद क्या मिलेगा? राज्य। महाराणा को क्या मिलेगा? चित्तौड़, उदयपुर। नाथूराम गोडसे को क्या मिलेगा? नाना आप्टे को क्या मिलेगा? उन्होंने पत्र में लिखा है कि मुझे अपने, अपना सम्मान जो मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय है, मैं जानता हूं कि नष्ट कर दिया जाएगा, मगर धर्म सबसे बड़ा है, राष्ट्र सबसे बड़ा है। इस बलिदान दिवस पर मेरे अनंत प्रणाम। ऐसे महापुरुषों के कारण ही राष्ट्र में विजिगीषु वृत्ति आती है, राष्ट्र तेजस्वी बनता है। काश घर घर में ऐसे लोग पैदा हों, नहीं होंगे तो राष्ट्र नष्ट होगा। जय हिंदू राष्ट्र।